अब है और अभी मुझे लग रहा है कि हम सब के घरों में यही हाल होगा साफ सफाई का तो आज सुबह से साफ सफाई करते करते बहुत जादा लेट हो गया तो इसलिए मैंने सोचा कि बेकफास्ट और लंच साथ में बना लूँ और सुबह इन लोगों ने फूरूट्स होगे रखाया था वो तो आविसलिए सब सुबह खाते हैं कुछ न कुछ और यह मैं बना रही हूं आलू का सुखा भुजिया और दाल और रोटी तो इसमें यह पाच फुड़न के मसाले इ इधर में दाल मेना रही हूं अरहर की तो दाल में थोड़ा सा मैने तेल डाला था कुकर में उसके बाद फिर इसको अच्छी तरीके से भून के जब खुश्बू आ जाए और उसके बाद पानी डाल दिया फिर नमा खल दी क्यूंकि तरका बाद में लगाना है इसलिए और लगवाग एक चोटा चमच और इसको अच्छी तरीके से हमने चलाना और अब यह थोड़ा सा मतलब गोल्डन होने लगा है तब हम इसको एक से दो मिनट के लिए ढग देंगे और यह नॉन स्टिक पैन नहीं है लेकिन इसमें अच्छी तरीके से बन जाएगा और इधर मैं पराठे से करी हूँ तो जैसे कि सुबह सुबह जैसे ब्रेकफास्ट हो गए कई लोग पराठे खाते हैं कई लोग लंच में भी खाते हैं या कभी खाते हैं अगर आप इस टाइब का कुछ खा रहे हैं और आपको उसके बाद आलस आता है तो एक चीज का हमेशा ध्यान करते हैं जिससे की आलस नहीं आता नहीं तो अचानक से अगर यह सब चीजें खा लेंगे तो बहुत जादा आलस आने लगेगा और जैसे कि नवरात्री आने वाली है तो हम लोग सभी मतलब अपने घर की साफ सफाई में काफी बीजी है वेस्त है अपने स्किन के रियले बिल् कर सकते हैं अपने लिए तो मैंने सुचा है फटा फट से होने वाला जो काम हो जाए तो वह कर लूँ तो इसलिए पहले मैं यह स्क्रब करूंगी क्योंकि इस पे कुछ मुझे डेट से नजर आ रहे हैं और उसके बाद यह मामारत का यह फेस पैक मुलतानी मिट्टी फेस प और ठंड में तो और ज्यादा बूरे आहल हो जाता है और चली मैं आपको दिखाते हूं इसके साथ क्या-क्या है फटा-फट से तो पहले मैं इसको यूज करनू उसके बाद मैं यह सब लगाऊंगे फेस पे बॉक्स के अंदर का जो कंटेंट है तो एक तो आपको यह मैनु इसके साथ आपको तीन इंटर्चेंजेवल रोलर ब्रश मिल जाएंगे और एक बार अगर आपको इसके चार्ज कर लेते हैं तो 45 मिनट तक यूज कर सकते हैं लेकिन 45 मिनट की जरोत नहीं पड़ेगी बहुत ही कम टाइम में आपके पैर बिलकुल स्मूध हो जाते हैं जैस ऐसमें जैसे कि थोड़े ज़ादा अगर हार्डे हैं आपके जो लिणयो कर सकते हैं और यह बलैक वाला अगर आपके हील्स बहुत जादा डाट रेंडवी से बखरे हुए हैं बिल्कुल इक अजीबशिए हो रहे हैं तो उसके लिए यूज कर सकते हैं और यह जो वायर है प्रेस करेंगे यह अटेच हो जाएगा और इसको जैसे निकालने के लिए हमें इन दोनों बटन को इधर दोनों साइड है इसको प्रेस करना है और उपर की तरफ खीच लेना है तो यह निकल जाएगा तो इसी तरीके से आप ब्रश जो भी चाहे रोलर ब्रेस चेंज कर सकते ह और इसके ओपर एक पत्ली सी फिल्म थी और पन्ली जैसे चड़िवी थी वो मैंने हटा दिया है और आपको इस टाइब का इक पाउच मिल जाएगा कि अगर आपको जैसे कि इसको क्यारी करना आसाल रहेगा ट्रैवल हो गरापे भी आप इससे ले जा सकते हैं कहीं पर भी बहुत इजी है इसको क्यारी करना तो इसको यूज करने के लिए सबसे पहले पैरों को अच्छी तरीके से साफ कर लें और सुखा लें और उसके बाद यूज करना है इसको आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं और एक जगह पर ज्यादा देर तक ना रखें इसको इस तरीक तो आप चाहे इस ब्रश को जो इसका रोलर है उसको आप पानी से भी दो सकते हैं उसके बाद मैंने पैरों को पानी से दो के फिर मौशराइजर लगा लिए काफी ज्यादा डिफरेंस लग रहा है मुझे इसमे टू लेवल स्पीज सेटिंग है तो आप अपने रिक्वार्मे पर यूज करें और चोटे बच्चों के स्किन पर ना यूज करें और यह देखिए आप कितना ज्यादा ये डेट स्किन निकल रही है इस तरीके से आप इसे क्लीन कर सकते हैं उसके बाद मैंने ब्लैक वाला ब्रश लगाया है क्योंकि मुझे यहां पे काफी ज्यादा स्किन निकली हुई है और मैंने मौशराइजर लगा लिया पैरों को वाश करने के बाद अगर आपकी एडियों पर कोई कट है या कोई घाओ अगर आ है उसकेस में आप इसको ना यूज करें अगारों का यह कैलेसी के कामाने वाली चीज है क्योंकि जैसे मौसम चेंज हो र करेंगे तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया आप चेक कर सकते हैं तो चलिए फटा फट से मैं यह सोली मो का स्क्रब कर लेती हूं उसके बाद फेस मास्क लगाऊंगी और उसके बाद कीचन के कुछ डौर सो गया साफ करने फिर एक का दिन में मुझ इसकी क्वालिटी काफी अच्छी लगी मतलब स्कीन को ऐसा नहीं लगता कि स्कीन हमारी बिल्कूल ही खुरच सी गई है बहुत ही जेंटली होता इससे स्क्रब और अच्छी तरीके से डेट से निकल जाते हैं और अभी मैंने थोड़े रील मतलब वीडियो फास्ट कर दिया इसलिए आपको लग रहा होगा कि मैं इतनी जोड़ जोड़ से कर रही हूं तो इसको मतलब आप जैसे स्क्रब करते हैं उससा आप से कर सकते हो बहुत ही सस्ता पड़ा है उसके बाद स्क्रब करने के बाद फेश्वास मतलब पानी से दो लिया उसके बाद मैंने coconut oil लगाया और कोई भी face pack हम लगाते हैं चाहे homemade और चाहे बजार वाला तो उससे पहले अगर हम oil लगा लेते हैं तो बहुत ही अच्छा result आता है इसकी बहुत ही अच्छी हो जाती है नहीं तो थोड़ी बहुत dryness सी लगती है और dryness की वैसे skin फिर अच्छी नहीं लगती है तो यह सब क यह जो जार वाला है और उपर जो cabinet में रखा है उन सब को एक साथ रख दू और जो मैंने एक spice box लिया है उसमें फिर daily use के लिए रखूं क्योंकि एक एक जार पार बार निकालना पड़ता था तो खेर अभी मैं इन सब को डाल देती हूं फिर उपर से उतार के फिर बाद में जब मुझे time मिलेगा देखती हूं क्योंकि आजकल शाम भी तो इतनी जल्दी हो जाती है और यह इस type के डबो में मैं सारे मिसाले भर भर के रखती थी उपर तो यह डबो में खाली हो जाएंगे तो यह snacks यह किसी और चीज के लिए काम आ जाएंगे और इन सब को एक साथ र जान रखें और यह food grade है तो इसलिए टेंशन नहीं है और दूसरी बात है यह टाइट है जैसे इसमें साइड में आपको रबट दिख रही होगी तो इसमें और सारे मसाले मैं इसमें डालूंगी और कुछ मसाले मुझे पीसके रखने हैं इसलिए इसमें कम है क्योंकि अभी मुझे गैस चाहिए था खाली तो मैंने उसका उधर ही मैंने का कि उधर ही आप देख लो साथ में तो वह उसका बन गया तो यह सबजी बनाई और चावल बनाया है ज्यादा कुछ नी और यह कपड़े जो है ना प्रेस करने के कुछ कपड़े तो ऐसे हैं जो कि मुझे रख पता नहीं कहां से हो जाते हैं यह सब के साथ होता है कि सिरफ मेरे साथ ही होता है और मेरे हजबन के कपड़े एक अगर प्रेस किये होते हैं तो लगता कि हाँ एक ही है और एक पैन है तो एक ही खराब होंगे अब मेरे समझ में नहीं आता है इसा क्यों हो रहा है मेरे साथ औ और यह मैंने अभी इतने प्रेस किया है, बाँ न किक और स्वन एय सोफे प्रेश क्राइब Mark मैं इसके अब फना बचाने के प्रेस कंदरी से सब्सक्राइब खाल सी और कुर स्णवरा भूेज प्रेस करने चेय划 दिवाली के बाद भी चलती रहती है, खतम ही नहीं होती साफ सफाई तो, और मुझे वरत मतलब आगे के वरत करती हूँ, सारे वरत नहीं करती हूँ नवरातरी के, आप लोगों में से कौन-कौन वरत करता है, कॉमेंट में जरूर बताना प्लीज वेलकम बैक फ्रेंड्स और अभी पुझा ओजा का सारा समान कमल जी लीके आगया है, और समान मैं इसलें दिखा है क्योंकि कमल जी आते ही उसको पुझा वाले रूम में लेके गए थे और फिर कल बंदिरों करें सफाई करने होगी वो तो खैर कमल जी करेंगी और मेरे तो प् पहनना सको और उसी बहने प्रेस हो जाए नहीं तो आला साते रहता है फिर लगता है कि हाथ चलो बाद में कर लेंगे और स्टार्च वाले कपड़े बिना प्रेस के फिर अजीव लगते हैं पहने भी जाते तो चलिए इस व्लोग में इतना ही और कल सुबह फिर जल्दी काम है तो मिलती हो आप से नहीं व्लोग में नहीं या नहीं किसी वीडियो में तब तक लिए बाई बाई